हेलो एवरीवन इन दिस वीडियो लेक्चर वी विल सी अबाउट मर्ज सॉट मर्ज सॉट भी एक क्विक सॉट की तरह डिवाइड एंड कॉंकर टेकनीक क्यों पर काम करता है एंड वर्ष्ट केस टाइम कॉंपलेक्शिटी ओफ मर्ज सॉट इस ओ एंड लॉगन इस वेल्यू यह कैसे आती है वैल्यू इसका लॉजिक है वह हम अलग एक वीडियो लेक्चर में देखेंगे इस लेक्चर में हम एक एक एग्जाम्पल देखेंगे कि मर्ज सॉट की मदस् सब्सक्राइब देखेंगे अब इसमें कितने एलिमेंट्स है हमारे पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ सो था मिडल पॉइंट इस फोर तो क्या हुआ यह दो एरे बन गया यह दैट मेंस वन एरे इस 15, 34, 28, 11, and 1 एरे इस 36, 20, 43, and 45 अब दुबार आप इनको डिवाइड करेंगे हम तब तक डिवाइड करते हैं जब तक एक एरे में सिंगल एलिमेंट ना बचे तो दुबार जब दिवाइड करेंगे तो वह यहां से डिवाइड होगा तो यहां पर बचेंगे मेरे पास दो एरे आजेंगे 15, and 34, here also 2 एरे, 28, and 11 और यहां पर भी दो एरे आएंगे 36, 20, and 43, 45 ना फर्दर डिवाइड दा एरे तो अब आपका सिंगल एरे बचा एरे हुआ जिसके में सिंगल एलिमेंट्स हैं ना वी केन कंपेर देम एंड मर्च तो फॉर्म आ sorted एरे, अब देखिए आप एक हे करके इनको कंपेर करेंगे, अफसले हम कंपेर करेंगे 15 और 34 को, 15 and 34, अब यह बिल्कुल सही पोजिशन में है तो एक एरे बन जाएगा, जिसमें 15 is placed before 34, and then we will compare this, अब देखिए 28 और 11 की पोजिशन इन्टरचेंज होगी, क्योंकि 11 जो है वो 28 से छोटा है, तो यह जो एरे बनेगा, after merging, this will be like 11, 28, similarly यह वाला जो एरे बनेगा, वो बनेगा आपका 20, 36 and this array will become 43 and 45, तो आप कौन-कौन से array merge होंगे, यह दो और यह दो, जब यह वाला array merge होगा, तो क्या मिलेगा आपको, अब देखिए merging कैसे होती है, यह वाला element इससे compare होगा, अगर इसकी value small है, तो वो इससे interchange हो जाएगी, अब देखिए इसमें सबसे पहले क्या आएगा, 15 जब 11 से compare होआ, तो 11 is smaller than 15, so it will come here and 15 will come here, उसके बाद 34 compare होगा, 34 is now smaller than 15, so 15 will come here and 34 will go there and then finally the comparison between these two, तो after sorting the array will become like this and similarly here also, यहाँ पर array क्या मिलेगा आपको, 20, 36, 43 and 45, अब फाइनली जब आप इन दो को merge करोगे, तो same आपको process apply करना है, तो जो array मिलेगा वो आएगा, 11, 15, 20 आएगा, क्योंकि 20 जो है, 28 से small है, 20 then 28, then 34, 36, 43 and 45, So, in this way you will perform merge sort on a unsorted array.